नमस्कार, मैं हूं Dr. Nivedita और आज मैं आपसे बात करूंगी कुछ घरेलू उपचार के बारे में जो अस्थमा में आप उपयोग करके अस्थमा के जो सिम्टम्स हैं उनसे खासा राहत पा सकते हैं। जी हाँ, जब हम अस्थमा की बात करते हैं तो ये एक गंभीर बीमारी है जिसमें आपको सांस लेने में दिक्कत आती है, सीने में दर्द होता है और बार-बार खांसी आती है, जिसमें कई बार बलगम भी आता है। ये जो समस्याएं हैं इनसे उबरने के लिए आपको कई सारी medications और इन्हेलर्स, नेबुलाइजेशन रेगुलर बेसिस पर लेने के लिए कहा जाता है, बट कुछ घरेलू उपचार करके भी इनसे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो एक के बाद एक आज हम इन्हीं के विषय में बात करेंगे। जी हाँ, सबसे पहले आप यूज़ कर सकते हैं हल्दी। जी हाँ, हल्दी घर में आसानी से मिल जाने वाला एक हर्ब है और इसके अंदर anti-microbial, antibacterial, anti-inflammatory इत्यादि बहुत सारे गुण होते हैं। तो हल्दी को आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं। हल्दी वाली चाय या फिर हल्दी को शहद में मिला के आप ले सकते हैं। आपको एक कप गर्म पानी लेना है, उसमें आधा चम्मच हल्दी डालनी है, हल्दी का पाउडर, और फिर उस पानी को आप दिन में दो से तीन बार लें। ये anti-inflammatory होने की वजह से आपके गले में जो बार-बार खांसी की वजह से जख्म पैदा हो जाते हैं या कई बार बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उससे राहत दिलाएगा। इसी के साथ आप चाहें तो GARLIC ले सकते हैं। GARLIC में भी anti-inflammatory गुण होता है, जिसकी वजह से आपको जो खांसी आती है बार-बार या गले में अगर आपको अवरोध पैदा हो रहा है या फिर वहाँ पे सूजन आ गई है तो उसको ठीक करने में आपको खासा, आप ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। इसी के साथ में आप शहद को रेगुलर बेसिस पे लें। शहद को लेने के दो तरीके होते हैं। एक, आप उसको गर्म पानी में शहद को सिंपली मिला के ले सकते हैं एक चम्मच दिन में दो से तीन बार, या फिर आप उसी के साथ साथ इसको दालचीनी के पाउडर के साथ मिक्स करके दिन में दो से तीन बार भी ले सकते हैं। इसी के साथ आपको दालचीनी का जो पाउडर होता है, अगर आप उसे देखें तो उसमें भी anti-inflammatory गुण होता है, तो इसे भी अगर आप चाहें तो या तो इसकी चाय बना के ले सकते हैं। दालचीनी के जो आपको बाक मिल जाती है आसानी से, तो आप उसको पानी में भिगो लें दो से तीन घंटे के लिए, उसके बाद उसे उबालें, छानें और उस चाय को आप दिन में दो से तीन बार लें। या जैसे मैंने आपको कहा, दालचीनी का पाउडर शहद के साथ आप मिक्स कर लें और दिन से दिन में दो से तीन बार लें। इसी के साथ साथ अदरक, ये बहुत ही ज़्यादा चार में आने वाली एक हर्ब है, ये बहुत आसानी से आपके किचन में मिल जाती है। तो अदरक को आपको रेगुलर बेसिस पे यूज़ करना चाहिए। आपको करना क्या है, इसकी anti-inflammatory गुणों को यूज़ करने के लिए अदरक को थोड़ा सा ग्रेट कर लेना है, यानी कि घिस लेना है, और उसके बाद उसको आपको एक कप गर्म पानी में डाल लेना है। दो मिनट के लिए आप उसको डाल के रखेंगे, उसके बाद आप उसे छान लीजिए और उसमें शहद मिला के या बिना शहद मिला के भी दिन में दो से तीन बार लें। तो ये जो भी मैंने आपको अभी घरेलू नुस्खे बताए, अगर आप इसे रेगुलर बेसिस पे ले रहे हैं तो श्वास में जो आपको अवरोध हो रहा है, खांसी आ रही है, बलगम हो रहा है या फिर आपके सीने में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, इन सभी सिम्टम्स से आपको राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। तो मेरे इस video को देखने के लिए धन्यवाद। आशा करती हूँ इस video में जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है उससे आपको लाभ होगा और नई इन्फॉर्मेशन, नई वीडियोस के साथ मैं फिर से आपके सामने प्रस्तुत होंगी। तब तक आप अपना ध्यान रखें।